हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है चंदा का घर और यहाँ पर सोनम के पापा सो रहे हैं और यहाँ सो रही है सोनम और सोनम की मम्मी। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। और फिर तभी यहाँ सोनम की मम्मी जाग जाती है। हो, सुबह हो गई है क्या? चलो उठती हूँ। आह, अरे देखो तो नौ महीने होने वाले हैं, लगता है मेरी डिलीवरी का टाइम आ गया है। सोनम बेटा, सोनम बेटा उठ जाओ जल्दी से, थोड़ी मेरी मदद कर दो, चलकर रसोई में झाड़ू मार दो। हो, अरे मम्मी मुझे बहुत नींद आ रही है, वरना मैं झाड़ू मार देती, प्लीज़ आप जाइए ना, मुझे बहुत ही नींद आ रही है। अरे ये लड़की भी ना, आ मैं क्या करूँ, आ मैं तो उठ ही नहीं पा रही हूँ, लगता है सच में मेरा डिलीवरी का टाइम आ गया है। चलो जाती हूँ, चलकर झाड़ू मार लेती हूँ। और यहाँ चंदा झाड़ू मारने के लिए जाने लगती है। अरे चंदा तुम इस हालत में काम मत करो, लेकिन सोनम तो उठ ही नहीं रही है। अरे मैंने रात को झाड़ू कहाँ पर रख दिया था, रसोई में ही तो रखा था शायद, चलो देखती हूँ कहाँ पर है। अरे हाँ वो रही झाड़ू, चलो जल्दी से उठाकर झाड़ू मार लेती हूँ, फिर चाय वाय बना दूंगी। आह आह मुझसे तो झुका ही नहीं जा रहा है, चलो कैसे भी करके झाड़ू मार लेती हूँ जल्दी से। सोनम के पापा, सोनम के पापा उठ जाइए, सुबह हो गई है। अभी तक सो रहे हैं सोनम के पापा भी ना। और यहाँ पर चंदा झाड़ू मारने लगती है। सोनम के पापा उठ जाइए जल्दी से। हो चलो उठ जाता हूँ जल्दी से, आज तो मैं बहुत ही देर तक सो गया, चलो उठता हूँ। अरे हाँ, सोनम की मम्मी का तो नौवां महीना ही पूरा होने को आया है, लगता है सोनम की मम्मी का डिलीवरी आने ही वाला है। चलो जाकर देखता हूँ, उसकी थोड़ी सी मदद कर देता हूँ। अरे ये क्या, अरे ये तो सोनम की मम्मी है, ये क्या कर रही है रसोई में? चलो जाकर देखता हूँ। सोनम की मम्मी भी ना, अरे सोनम की मम्मी, सोनम की मम्मी तुम क्या कर रही हो? तुम रसोई में झाड़ू क्यों लगा रही हो? मैंने तुम्हें मना किया था ना कि तुम कोई भी काम मत करना, तो फिर तुम क्यों कर रही हो? हाँ, और सोनम कहाँ पर है? मैंने कहा था सोनम को कि थोड़ी बहुत मदद कर दिया करे तुम्हारे, लेकिन ये लड़की भी ना बिल्कुल भी नहीं सुनती है। तुम्हें इस हालत में काम नहीं करना चाहिए सोनम की मम्मी। अरे सोनम के पापा, इतने काम से थोड़ी ना कुछ होता है, कोई बात नहीं। अरे सोनम की मम्मी कैसे कोई बात नहीं, तुम्हारा नौवां महीना खत्म होने को आया है। कहाँ है सोनम? रुको मैं अभी बुलाता हूँ उसे। सोनम, सोनम बेटा कहाँ पर हो तुम? चलो जल्दी से यहाँ पर आओ, चलो आओ यहाँ पर। अरे सोनम के पापा रहने दीजिए, सोनम तो अभी बच्ची है, थोड़ी ना इतना सारा काम कर पाएगी, कोई बात नहीं, रहने दीजिए। अरे नहीं नहीं सोनम की मम्मी, अब सोनम बड़ी हो गई है, उसे भी थोड़ा बहुत काम सिखाना चाहिए। सोनम कहाँ पर हो तुम? चलो जल्दी आओ, यहाँ पर आओ। हाँ अरे पापा बिना क्यों चिल्ला रहे, चलो जाकर देखती हूँ। हाँ पापा अभी आई, चलो जाकर देखती हूँ। क्या हुआ पापा, आपने मुझे क्यों बुलाया, मुझे नींद आ रही है। अरे सोनम बेटा, तुम्हारी मम्मी इस हालत में काम नहीं कर पाती हैं ज्यादा, मैंने तुम्हें कहा था ना कि थोड़ा बहुत काम में मदद कर देना, लेकिन तुम तो सो रही हो मजे से। चलो अब एक काम करो, जल्दी से रसोई में झाड़ू लगा दो। क्या मैं लगाऊं?
अच्छा ठीक है पापा, मैं अभी लगा देती हूँ। अब मुझसे कोई भी प्यार नहीं करता। अच्छा सोनम की मम्मी चलो तुम बैठ जाओ, ठीक है ना, मैं भी जाकर थोड़ा कुल्ला मंजन कर लेता हूँ। ये बोलकर सोनम के पापा वहाँ से जाने लगते हैं। कोई भी मुझसे प्यार नहीं करता है, नया बेबी आने के बाद तो मुझे कोई पूछेगा भी नहीं, मुझसे सारा काम कराएंगे। मम्मी पापा अब सिर्फ न्यू बेबी को ही प्यार करेंगे, मुझसे कोई भी प्यार नहीं करेगा। चलो कोई बात नहीं, मैं तो पुरानी हो गई हूँ ना, मुझे क्या। <laughs> अरे ये सोनम भी ना। अच्छा सोनम बेटा, मैं जाकर कुएं से पानी भर लाती हूँ, पानी नहीं है, फिर चाय वाय बना दूंगी, ठीक है ना। और फिर तभी वहाँ पर राधा आने लगती है। चलो जाकर देखती हूँ दीदी क्या कर रही हैं। वैसे भी ऐसी हालत में उन्हें काम नहीं करना चाहिए, जाकर उनके कामों में हाथ बटा देती हूँ। दीदी दीदी कहाँ पर हैं आप? देखिए मैं आई हूँ, कहाँ पर हैं? अरे सोनम तुम यहाँ पर काम कर रही हो, दीदी कहाँ पर हैं? अरे आंटी आप, वो तो कुएं से पानी भरने के लिए गई हैं। क्या दीदी इस हालत में कुएं से पानी भरने गई हैं? अरे दीदी भी ना इस हालत में वो क्यों काम कर रही हैं, और वजन तो उन्हें बिल्कुल नहीं उठाना चाहिए, लेकिन देखो तो कभी भी किसी की नहीं सुनती। और फिर तभी यहाँ पर चंदा पानी लेकर आ जाती है। आ ये छोटा सा पानी का मटका भी कितना वजन लग रहा है, चलो जाती हूँ जल्दी से। आ अरे ये क्या, ये तो राधा है। अरे राधा तुम यहाँ पर, क्या बात है? आ आ मेरा सर, आ अरे राधा राधा बचाओ मुझे, आ राधा बचाओ मुझे। और फिर यहाँ पर चंदा नीचे गिर जाती है। आ राधा बचाओ, बहुत ही तो दर्द हो रहा है, राधा जल्दी बचाओ। अरे अरे दीदी ये क्या हुआ आपको? अरे नहीं, लगता है दीदी का डिलीवरी का टाइम आ गया है। अरे भाई साहब जल्दी आइए, जल्दी आइए, देखिए दीदी नीचे गिर गई है, जल्दी आइए। अरे दीदी आप चिंता मत कीजिए, सब ठीक होगा। अरे मम्मी को क्या हुआ? अरे सोनम की मम्मी मैं अभी आ रहा हूँ। अरे ये सब क्या हो गया सोनम की मम्मी? भाई साहब लगता है दीदी का डिलीवरी का टाइम हो गया है, आप जाकर एम्बुलेंस बुला लाइए। अरे हाँ हाँ राधा मैं अभी जाता हूँ, चलो जाता हूँ। आ राधा जल्दी कुछ करो, बहुत ही दर्द हो रहा है राधा। अरे मम्मी आप चिंता मत कीजिए, आप ठीक हो जाएंगी। अरे राधा मैं एम्बुलेंस को बुला लाया हूँ, बस आ ही रही होगी, ठीक है ना। सोनम की मम्मी तुम थोड़ा सा हौसला रखो, सब ठीक होगा, ठीक है ना, सब ठीक होगा। सोनम के पापा आ अरे अरे हाँ हाँ सोनम की मम्मी मैं यहीं पर हूँ, चलो आ जाओ मैं तुम्हें लेकर चलता हूँ। जल्दी से हॉस्पिटल चलिए सोनम के पापा, जल्दी करिए। और फिर तभी यहाँ एम्बुलेंस भी आ जाती है। चलिए चलिए जल्दी कीजिए, कौन है पेशेंट, कौन है पेशेंट, कौन है, जल्दी कीजिए। अरे हाँ हाँ मेरी बीवी, मेरी बीवी यही है। अरे ये तो प्रेग्नेंट है, चलिए जल्दी से इन्हें एम्बुलेंस में बिठाइए, जल्दी कीजिए। अरे हाँ हाँ जल्दी से बिठाइए। सोनम की मम्मी तुम चिंता मत करो, हम यहीं पर हैं, सब ठीक हो जाएगा। अच्छा राधा तुम सोनम की मम्मी के साथ जाओ, ठीक है ना, कोई भी जरूरत पड़े तो प्लीज मदद कर देना। अरे हाँ भाई साहब ये भी कोई बोलने वाली बात है, मैं जाती हूँ जल्दी से। अरे सोनम बेटा लगता है नया बेबी आने वाला है। अच्छा तुम एक काम करो, घर पर रुको और श्याम का भी ख्याल रखना, ठीक है ना, मैं हॉस्पिटल जा रहा हूँ, जल्दी ही आ जाऊंगा। क्या नया बेबी, ये ये श्याम तुमने सुना है नया बेबी आने वाला है, लेकिन मुझे भी जाना था। और फिर यहाँ पर एम्बुलेंस जाने लगती है।
और फिर यहाँ पर सभी नर्सिंग होम पहुँच चुके हैं। अरे भाई ध्यान से चलो, ध्यान से, प्रेग्नेंट महिला है, थोड़ा भी ऊंच नीच नहीं होना चाहिए। चलो जल्दी से अच्छे से स्ट्रेचर पे लेटा दो। चलो चलो अच्छे से स्ट्रेचर पे लेटाओ, कोई भी गलती नहीं। अरे हाँ हाँ बॉस चलो। अरे धीरे से धीरे से। आह आह डॉक्टर जल्दी से कुछ कीजिए, बहुत ज्यादा पेन हो रहा है। आह डॉक्टर जल्दी से कुछ कीजिए। लगता है आपका डिलीवरी का टाइम आ गया है, आप चिंता मत कीजिए। चलो नर्स जल्दी करो, हमें जल्दी से अर्जेंटली डिलीवरी करनी पड़ेगी। अरे हाँ डॉक्टर, इनका डिलीवरी का टाइम आ गया है, आप प्लीज सब अच्छे अच्छे से करवा देना, ठीक है ना? अरे दीदी आप चिंता मत कीजिए, थोड़ा सा दर्द सह लीजिए।
अच्छा डॉक्टर प्लीज सब अच्छे से करिएगा, ठीक है ना, सब अच्छे से हो जाए।
अरे हाँ हाँ भाई साहब आप चिंता मत कीजिए, पहले आप बाहर चले जाइए।
अरे हाँ हाँ ठीक है ठीक है, मैं जाता हूँ। आज मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ, आज तो मैं फिर से पापा बनने वाला हूँ। <laughs>
अच्छा चंदा चलो जोर जोर की सांसें लो। अरे लगता है डिलीवरी का टाइम एकदम से हो गया है, चलो नर्स जल्दी से पर्दा लगा दो। अरे हाँ हाँ नर्स मैं अभी लगाती हूँ, यही तो मेरी ड्यूटी है, चलो जाती हूँ जल्दी से। और फिर यहाँ पर नर्स पर्दा लगाने के लिए जाने लगती है। चलो अच्छे से पर्दा लगा देती हूँ, बस चंदा की डिलीवरी अच्छे से हो जाए। यस डॉक्टर मैंने पर्दा लगा दिया है, चलिए हमें प्रोसेस शुरू करना चाहिए। आ आ डॉक्टर, अरे चंदा आप चिंता मत कीजिए, सब ठीक हो जाएगा, थोड़ा हिम्मत रखिए, हिम्मत रखिए थोड़ा। अरे हाँ चंदा थोड़ा हिम्मत से काम लो, हिम्मत से काम लो, सब ठीक होगा। अरे दीदी आप हिम्मत रखिए, हिम्मत से काम लीजिए, सब ठीक होगा, सब ठीक होगा। आ डॉक्टर जल्दी से कुछ कीजिए। आ आ अरे वाह बधाई हो बधाई हो, लड़का हुआ है, लड़का हुआ है। <laughs> देखो तो कितना प्यारा है ये बच्चा। अरे राधा बधाई हो, लड़का हुआ है देखो। अरे वाह देखो तो कितना प्यारा है बच्चा। <laughs> अरे वाह एकदम दीदी पर गया है देखो तो। अरे हाँ सही कहा, बच्चा बिल्कुल अपने माँ के ऊपर गया है। अच्छा ठीक है, अब मैं बच्चे को चंदा के पास सुला देती हूँ ताकि चंदा भी अपने बच्चे को देख ले। देखो चंदा लड़का हुआ है, बिल्कुल तुम्हारे ऊपर गया है। अरे हाँ <laughs> ये तो बहुत ही प्यारा है मेरा प्यारा बेटा। <laughs>
अरे अरे वाह मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ, मुझे बेटा हुआ है। अरे वाह अरे वाह, खुशियाँ मनाओ खुशियाँ मनाओ।
अरे ऐसे कैसे सिर्फ खुशियाँ मनाओ, मिठाई चाहिए हमें, मिठाई खिलाइए।
अरे हाँ हाँ ये भी कोई कहने वाली बात है, मैं अभी मिठाई लेकर आया और सबको खिलाऊंगा, सभी को। चलो चलो जाता हूँ।
अरे वाह डॉक्टर, आज फिर से हमने एक सेफ डिलीवरी कर दी। <laughs> चलो अच्छा है कि बच्चा और माँ दोनों ठीक हैं। अरे हाँ नर्स तुम एकदम सही कह रही हो। <laughs> अरे वाह सोनम और चिंकी बच्चे को देखकर तो खुश ही हो जाएंगी। <laughs> चुप हो जाओ बेटा, चुप हो जाओ। दोस्तों अगर आपको हमारे आगे की कहानी देखनी है तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.